Hello friend, welcome back to Poonam Chaubey blog. I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Aawle ki Candy। आंवला तो पोषक तत्वों का पूरा खजाना है, ये पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और सर्दियों में गुड़ के साथ इसका जो कॉम्बिनेशन होता है ये पेट के लिए तो बहुत ही जो हमारा डाइजेस्ट होता है अच्छे से हो जाता है। इसको रोज़ाना ही आप पानी के साथ लें। तो आइए हम बताते हैं कि हमने कैसे बनाया। ये हमने ले लिया है ढाई सौ ग्राम आंवला और इसको हमने धुल के अच्छी तरह से पोंछ लिया है ताकि इसमें पानी ना रह जाए। उसके बाद हमने एक प्लेट में इसको लेके जो फॉग होता है कांटे वाला चम्मच, हमने उससे टैप टैप पूरे पूरे ही किया। लेकिन आपके पास अगर कोई नोकीली चीज़ हो तो आप उससे कर सकते हैं। मेरे पास ये स्पून था तो हमने इसे पूरे ही आंवले को सारे ही हमने अच्छे तरह से कर लिया है टैप टैप। उसके बाद हम एक पतीले में थोड़ी सी एक गिलास के लगभग हम पानी लेंगे और इसको रख देंगे गैस पे, गैस ऑन कर देंगे और पानी में हम थोड़ा आधा चम्मच नमक डाल देंगे, ज़्यादा नहीं, आधे चम्मच के लगभग नमक डाल देंगे। इसको ढक देंगे ये बॉयल होने के लिए। ये हमारा बॉयल होने लगा है पानी। उसके बाद हम जो है आंवला इसमें डाल देंगे और ढक कर पाँच मिनट तक इसको हम पका देंगे। ज़्यादा देर नहीं पकाना है गाइस, वरना ये गल जाएगा। बस पाँच मिनट काफ़ी है, पका लिया है हमने पाँच मिनट। अब इसको हम एक छन्नी के सहारे से इसको छान लेंगे। अभी बहुत ही गर्म है, हम दिखाते हैं आपको। अभी ये जल रहा है तो हाथ से दब नहीं रहा है। अभी ये दब जाएगा जब हाथ से अच्छा थोड़ा ठंडा हो जाएगा गाइस। ये देखिए फटके अच्छे से कलियाँ इसकी निकल जा रही हैं। इसकी कलियाँ आप बिल्कुल निकाल लेना सारे ही जितने भी हैं, अलग-अलग निकाल लीजिएगा, तोड़ना नहीं गाइस इसको। उसके बाद ये देखिए हमारा ठंडा हो गया है तो आराम से निकल जा रहा है। आप एक बार बनाना और कमेंट में बताना कि ये recipe कैसी लगी। आप सब कहीं नहीं बनाए देखे होंगे, बट एक बार इस तरह बनाइए आंवला। ये देखिए हम हमारा धूप में सूख गया है। इसको धूप में सुखाना था थोड़ी देर के लिए, दो घंटे काफ़ी है धूप। अगर बराबर धूप लग रही है तो दो घंटे के लिए इसको धूप में रख दीजिए ताकि इसका जो पानी है वो सूख जाए। ये हमने 200 ग्राम के लगभग गुड़ ले लिया है जो कि छोटे-छोटे टुकड़ों में बिल्कुल कर लिया। हम एक कढ़ाई लेंगे, गैस पे ऑन, गैस ऑन करके गैस पे रख देंगे। फिर हमने जो गुड़ लिया था गुड़ उसमें डाल देंगे और उसके बाद थोड़ी देर के लिए हम गुड़ को चलाएँगे और इसमें हम आधे चम्मच घी डाल देंगे गाइस। फ्रेंड जो है हम पानी थोड़ा बहुत केवल पानी के छींटे देंगे, बट हम आधी चम्मच इसमें घी डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें टू टेबल स्पून, ज़्यादा नहीं, टू टेबल स्पून हम इसमें पानी डालना है। इसमें हमने पानी डाल दिया है। उसके बाद अब हम इसको चलाएँगे और मेल्ट होने तक इसको अच्छी तरह से चलाएँगे। देखिए हमारा गुड़ बिल्कुल मेल्ट हो गया है। हम इसको दो मिनट तक इसी तरह पकाएँगे। जो हमारा गुड़ है दो मिनट तक अच्छी तरह से पक जाएगा। फिर हम आपको दिखाते हैं कि हमने क्या किया। ये देखिए हमारा दो मिनट तक पक गया है। अब इसमें हम ये जो है कोकोनट पाउडर है, ये नारियल का जो बुरादा आता है कोकोनट पाउडर, वो हमने डाल दिया है थोड़ी सी।
आपको नहीं डालना है तो कोई बात नहीं, आप नहीं डाल सकते हैं, नहीं स्किप कर दीजिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर हमने ये देखिए इसमें आंवले को डाल के अच्छी तरह से चला लिया है और थोड़ी देर के लिए हम इसको ऐसे ही पकाएंगे, गुड़ में ही पकाएंगे इसको। दो से तीन मिनट तक, ज़्यादा देर नहीं पकाना है, दो से तीन मिनट तक पकाना है ताकि जो गुड़ है वो अंदर आंवले के अंदर अच्छी तरह से चला जाए, अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए उसी में। उसके बाद हमने ढक दिया है, ढक के दो मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे उसको गाइस। उसके बाद हम दिखाते हैं आपको। ये देखिए हमने थोड़ी देर के लिए इसको छोड़ दिया था, ये हमारा इस तरह का कुछ इस तरह का हो गया है। इसको अब हम एक प्लेट में रख देंगे थोड़ी देर ठंडा होने के लिए। ये भी बहुत ही गर्म है, ठंडा होने के लिए हमने एक प्लेट में इसको फैला दिया है गाइस, ठंडा हो जाएगा। उसके बाद हम बताते हैं आपको। आप कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको कैसे लगी इसकी कैंडी। आप डेली पानी के साथ लीजिए, आप स्टोर करके रख लीजिए इसको काफ़ी दिन तक। हमने थोड़ा सा बुरादा उसमें उसके ऊपर से कोकोनट पाउडर और भी डाल दिया है। अब ये गर्म, ये देखिए ठंडा हो गया मेरा। अब मैं बताती हूँ कि क्या करना है। अब जो बाकी हमारा पाउडर था, थोड़ा सा हमने बचा लिया था, जो हमारा बाकी पाउडर था उसके में हम अच्छी तरह से इसको मिला के जो एक एक कलियाँ हैं आंवले की, एक एक कलियाँ हम उसमें डाल डाल के अलग साइड में रख देंगे पूरा। ये देखिए हमारी अलग हो। इसको हम धूप में सुखाएंगे फ्रेंड्स। इसको धूप में बराबर आपको कम से कम दो या तीन दिन धूप, क्योंकि सर्दियों का धूप है, अब बराबर धूप लगना चाहिए। हमारे यहाँ थोड़ा कम धूप आता है, तो इसको बराबर धूप में दो से तीन दिन तक अच्छे तरह से पका दीजिएगा। फिर इसके बाद ये कैंडी आप स्टोर करके डिब्बे में आराम से रख सकते हैं और महीनों खा सकते हैं। ये पेट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। सो रोज़ाना आप सुबह बासी मुँह खा के आप पानी के साथ ले लीजिए। और फिर उसके बाद देखिए हमारा ये सूख गया है कैंडी, बहुत ही टेस्टी खट्टी मीठी कैंडी जैसे लग रही है ये और बहुत ही टेस्टी लगती है। आप एक बार बनाना गाइस और कमेंट में ज़रूर बताना कि हमारे कैसे, like और subscribe ज़रूर कर देना guys. Thanks for watching guys.